एक लड़की को लगता है कि उसका boyfriend अब उसमें इतना interested नहीं है अपने boyfriend के लिए वो plastic surgery करवा लेती है अपनी identity खोने के बाद क्या होता है यह आज के movie का फिरिमाईस है यह एक thoughtful movie है और हमें एक message भी देखर जाती है अगर movie में आपको कुछ समझ में नहीं आता तो last में मैं पूरा समझाने वाला हूँ तो last अक इस वीडियो को ज़रूर देखेगा तो चलिए शुरू करते है movie स्टार्ट होती है और plastic surgery के इसी करवाई जाती है यह हमें दिखता है इसके बाद एक और plastic surgery करवा के hospital से बाहर आती है एग लड़की से टकरा जाती है इस ओरत के पास उसका नया चेह रह किस तरह से होने वाला है इसकी photograph होती है ये लड़की जब इस ओरत से टकरा थी है तो इसकी photograph तूट जाती है ये लटकी बहुत ही sorry होती है और कहती है कि मैं इस frame को सहीँ से करवा कराऊंगी ये वही उस औरत को रुकने के लिए बोलती है पर ये औरत वहाँ रुकना नहीं चाहती जैसी लटकी turn होती है तो ये औरत वहाँ से निकल जती है अब ये जो लटकी थी कि हमारे में ग्यारेक्टर है इसका नाम है सीही सीही ये फोटोग्राफ और फ्रेम लेती है और अपने बॉइफरेंड के साथ एक कैफे में मिलने वाली होती है जब वे कैफे में अंदर आकर देखती है तो उसका बॉइफरेंड वेटर को देख रहा होता है इसके बॉइफरेंड का नाम जीवू होता है सीही जब नोटिस करती है कि वो वेटर को देख रहा था तो ये बहुत ही चीट जाती है सीही उससे पुछती है दो साल हो चुके है कि क्या तुम मुझसे बोर हो चुके हो जीवो कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है सी बोलती है कि तुम्हारा डॉक था तुम उससे भी बोर हो चुके थे सीवो कहता है कि डॉक और परसन में एक डिफरेंस होता है मैं तुम्हें कभी भी नहीं छोड़ने वाला C.A. मानने रही होती जब वेटर उनसे पुछने के लिए आती है कि उन्हें क्या ओर्टर करना है तो C. उस पर भी चीट जाती है जीवो कहता है कि तुम्हें इस तरह से भी ही वो नहीं करना चाहिए C. अभी भी उस पर चीटी ही गए होती है जब यह सब चल रहा होता है तो जीवो ने जहाँ कार पार्क ही होती है वहाँ कुछ लटकिया उस कार को टकरा देती है वो जीवो को काल करती है और बुलाती है C. इन लटकियों को देख रही होती है ये लेटकिया, जीवोई को उनका नंबर देती है और जीवोई भी अपना नंबर उन्हें देता है सीही इस पर भी चिट जाती है वो कहीती है, उनको क्या जरूरत थी उनका नंबर तुमें देने की जीवोई कहती है, कोई problem आया, कुछ हुआ तुम्हें उनको कॉल कर सकता हूँ सिही कहती है कि तुम्हें सिर्फ उन्हें बदाना चाहिए था कि इंशॉरंस ये सब देख लेगा तुम्हें उनसे कॉंटेक्ट करने कोई भी जरूत नहीं है सिही बहुत ही जिड़ जाती है और उन लड़कियों के पास आती है उन लड़कियों से वो जगडने लग जाती है ये उनको जो भी भरा भरा केती है और लड़किया भी उसे गालिया देती है इसके बाद सिही जीवू के घर पर आ जाती है जीवू भी घर आने के बाद उसे गले लगाता है CU से कहती है कि एक ही face बार बार देखना कि तुम्हें पोर हो गया है जीव अभी भी उसे मना करता है इसा कुछ भी नहीं है इसा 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 अशोर करता है इसके बाद ये दोनों एक दूसरे के साथ intimate होना चाहते है जीव बहुत ही ठक गया होता है तो है सही से कुछ करने पहा रहा रहता CU से कहती है कि रेस्टॉन में तुम्हें वो लटकी पसन आई थी उसे तुम imagine करो इसके बाद ये तुनों intimate हो चुक है ये हमें दिखता है थोड़ी देरे बाद जब ये बेड़ में होते है तो CU उसे पूछती है क्या तुम उसे imagine कर रहे थे जीव कहता है कि तुमने ही तो कहा था CU इस पर बहुत ही चिट जाती है इसे अब मालूम हो जाता है कि वो उससे बोर हो चुका है दुसरे दिन जीवो अपना अपना काम कर रहा होता है वो जब अपने डेस्क पे CE की फोटो देखता है तो उसे उसकी याद आती है वो जब उसे कॉल लगाता है तो ये नंबर सर्विस में नहीं होता ये परेशान हो जाता है और CE की अपार्मेंट पर आ जाता है वो आने के बाद उसे पता चलता है कि वो वहाँ से मूव कर चुकी है CE जहाँ काम करती थी उसके कोवरकर के पास भी हो जाता है इस कोवरकर को पुछता है पर इसे पता ही नहीं होता कि उसने कवी मूवीन किया था अब हमें सीही एक अलग अपार्मेंट में दिखती है अपनी जो सब फोटोस होती है यह सब कुछ वो जला देती है कुछ मैगजिन से ब्यूटिफुल लेडिकियों की फोटोस निकालती है और उसे वो एक नया फेस बनाती है यह फेस अब उसे चाही होता है यह प्लास्टिक सर्जरी के होस्पिटल में आती है डॉक्टर से जब बात करती है तो डॉक्टर से कहता है कि मैं तुम्हें प्रिटी नहीं मना सकता है मैं सिर्फ तुम्हें डिफरंट मना सकता हूँ और यही सीही को चाही होता है डॉक्टरों से बोचता है क्या तुम तुम तुमारे चेरे से टायट हो चुकी हो सिही कही थी कि प्लीज ये कर दो डॉक्टर फिर सिही को डराने के लिए ब्लास्टिक सर्जरी की प्रोसेजर किस तरह से होती है ये उसे दिखाता है डॉक्टर सीही से कहता है एक बार तुमने प्लास्टिक सर्जरी कर ली तो फिर से तुम अपना ओरिजिनल फेस नहीं पास सकोगी सीही जब यह प्रोसेजर देखती है तो रोने लग जाती है पर इसे अभी भी यह सब करना ही होता है डारेकली सीही का ओपरेशन हो चुका है यह हमें दिखता है सीही को अब रिकवर करने के लिए छे मैंने लगने वाले है यह जो प्रोसेस है यह बहुत ही पेनफुल होने वाली है इसे हमेशा अपना फेस कवर करकर रखना होता है CU के friends को जब पता चलता है कि CU से छोड़कर चली गए है तो उसके friends उसके लिए एक date लाते है और यह सब party के लिए आते है यह उसे समझाते है कि अब तुमें move on करना चाहिए CU कहता है कि हम दो साल तक एक साथ थे यह उसे इतनी जल्दी भूल नहीं सकता उसका friend बोलता है कि क्या तुम उससे बोर नहीं हो गए थे CU को इस तरह से नहीं लगता CU के लिए उसके friend ने जो date लाई होती है यह date और CU यह दोनों बहुत ही बाते करते है यह लड़के फिर CU से पुछती है यह कही हमें चलना चाहिए हमें बाते करने चाहिए यह उसे indirectly मोटल पर लेकर जाना जाती है यह दोनों जब मोटल पर जाते है और intimate होने वाले होते है तब ही कोई पत्थर से उनका शीशा तोड़ देता है इस मोटल का manager आता है और इने बहुत डाटता है इन दोनों को यहां से वो बहार निकाल देता है नेक्स दिन जीव जब hangover होकर उठता है तब उसे उसकी friend का call आता है यह जो friend है एक college की उसकी friend है यह एक बड़ी से photographer बन चुकी है जीव को भी photograph निकालना अचा लगता है इन दोनों में बहुत सारी चीज़े common होती है यह इस town में नहीं रहती आज exhibition है तो जीव से हो मिलना चाती है exhibition में एक दूसरे से हो मिलते है और डिनर करने के लिए अच्छे से restaurant में आ जाते है यहाँ और वो अपनी पुरानी बातों के बारे में बात करते है जीव की friend अब serious हो जाती है वो कहती है कि जब हम एक दूसरे से मिले थे तब हम दोनों engaged थे अब यह दोनों single है तो एक दूसरे के साथ ही हो सकते है इन्हें पहली बार में भी attraction हो चुका था यह फिर जीव को kiss करती है और कहती है कि मैं ladies room जाकर आती हो जीव बाहर उसका wait करता है जब यह ladies room में जाती है तो वहाँ कोई होता है इस movie में हमें दिखाया नहीं गया है कि वहाँ कोन था पर यह सी ही होती है next आने माले कुछ scenes में हमें पता चलेगा जीव जब अपने friend का बाहर इंतजार कर रहा हता है तो वह वहाँ आती है और उसे मना कर देती है ओके दी है कि अब मैं तुम्हारे साथ नहीं आ सकती है जीव insist करता है मुझे कम से कम तुम्हारे घर तो छोड़ने दो जब वो इसे घर छोडने के लिए आता है तो जबर्दिस तो उसे kiss करता है उसकी friend उसे जड़कती है और वहाँ से जादे जादे कह कर जाती है कि तुम बहुत ही happy person हो सिर्फ उसे कुछ behave करना है यह उसे कह कर वो चली जाती है इस dialogue से हमें पता जाजाता है कि वो सीही से ही मिली थी सीही जीव से इतना प्यार करती है कि उसने उसके लिए plastic surgery कर लिए है यह जीव की friend को पता है जीव की friend इसले ही जीव से अब कोई भी सम्मण नहीं रखना चाती दूसरे दिन जीव शीप में होता है वहाबर वो एक लड़की को देखता है यह हमारी सीही ही है पर उसने अपना face cover कर लिया है जीव उसे live देना चाता है पर उसे देती नहीं जीव यहाँ से directly एक sculpture पार्क में आ जाता है यह जो पार्क है इस समुन्दर के पास ही होता है जीव और सीही ने यहाँ बहुत सारी images ली थी इस पार्क में भी सीही ही आती है वो उसकी photo लेना चाता है इस बेचारे को पता ही नहीं है कि यह सीही ही है अब next day में हम देखता है कि जीव और उसके friend एक blind date के लिए आयो होते है यह cafe होता है जिसमें वो अलग-अलग boat शोड़ देते है इस पर उनका नाम होता है लड़किया भी अपने नाम लिखती है और लड़की भी अपना नाम लेते है जिसके पास opposite boat चली गई तो यह लड़की लड़किया यह दोनों एक दूसरे को date करते है जीव को यहाँ एक लड़की पसना आती है पर उसकी boat उसके पास आती है नहीं एक अलगी लड़की के साथ उससे date करना पड़ता है यह लड़की समझ जाती है कि जीव उसमें interested नहीं है जीव उससे ज़्यादा formal हो रहा होता है तो accept नहीं करती है यह थी है कि चलो हम shooting करने के लिए जाते है यह तो मज़ा हो सकता है यह लड़की और जीव जब shooting करने के लिए जाते है तो जीव को यह करने में मज़ा आता है वो इस लड़की से फिर से मिलना चाता है यह दोनों जब बाहर आते हैं तो जियू से कहता है तुम जब यह shooting कर रहे थी तुम बहुत ही confident और beautiful लग रहे थी यह लड़की कहती है कि यह stays के लिए बहुत ही अच्छा होता है इसके बाद यह दोनों एक दूसरे के opposite पीट करते हैं और लड़की कहती है कि अगर हम मुड़े तो हम फिर से date करेंगे अगर हम चलते चलेगे तो हम एक दूसरे में interested नहीं है यह हम समझ लेंगे जियू को उसे date करना होता है पर लड़की मूड़ थी नहीं इस लड़की के आखों में आसो है यानि के sacrifice कर रही है यहाँ भी सीही उसे मिली है यहाँ पहता चलता है रात में जियू का फ्रेंड उसे call करता है वो कहता है कि मेरी जो date थी वो तुम्हें बहुत ही interested थी मैंने तुम्हारा number उसे दे दिया है जियू को भी वो पसंद थी इसलिए उसका wait करता है पर कभी भी उस लड़की का call ही नहीं आता next scene में हमें दिखता है कि जियू को जो cafe पसंद आता है वहाँ वो आ जाता है जिस waiter को movie के first में वो देख रहा था वो waiter अब यहाँ नहीं है यहाँ पर एक नहीं लड़की काम कर रही है हेकागस पर I love you, I love you लिख रही होती है यानि कि यह CEE ही है अब 6 मैंने गुजर चुके है तो अब वेर नवे face में है यह जियू के पास जाती है और उसे smile देती है जब वो उसे coffee दे रही होती है तो यह coffee गिर जाती है नेकसिन में फिर से जियू जब शिप पर होता है तो यह फिर से इस waitress से मिलता है यानि CEE से वो फिर से एक बार मिल जाता है CEE birds को खाना दे रही होती है जियू भी इसे पहचानता है यह दोनों birds को खाना देते है यह दोनों sculpture पार्क में जा रहे होते है तो जियू उसे leave देता है इन दोनों को इस spot पसन होता है जब यह दोनों वहाँ बेटे होते है तो CEE जियू के साथ picture भी लेती है CEE जियू से कहती है कि क्या तुमारी girlfriend है जियू कहता है कि वो 6 मेने हो चुके है वो मुझे छोड़ कर चली गई है CEE कहती है कि क्या तुम अभी भी उसका वेट कर रहे हो कहता है कि कभी-कभी मैं करता हूँ पर कभी नहीं भी करता वो कभी-कभी उसे बहुत मिस करता है जब फेसे ship से जा रहे होते है तो एक दूसरे को kiss कर लेते है CEE ने जो लेटर जीओ के लिए लिखा होता है तो एक छोटी लड़की से वो जीओ को दे दीती है जीओ जब ये लेटर लिखता है तो ये CEE का लेटर है ये देखकर वो बहुत इडिस्टब हो जाता है जीओ वेटर को पैचार नहीं पाता उसे लगता है कि C.E. है नहीं जब एटर उसके पास आती है तो उसे उसका नाम पुछता है यह अपना नाम भी C.E. बता दी है पर फिर भी इस पर बिलिव नहीं करता जो लेटर जीव काया था इस पर C.E. अपना नाम लिखती है जीव से मना कर देता है वो कहता है कि मेरे गल्फरेंड का है तुमें इस पर कुछ भी लिख नहीं सकते जीव इस लेटर को बहुत ही समाल कर रखना चाता है C.E. जब लेटर पर लिख रही होती है तो एस से में हैंडरेटिंग होती है पर फिर भी ये नोटिस नहीं करता जीव सीव पर चिड़ गयाता है C.E. के थी है कि अभी भी अगर तुम अपनी गल्फरेंड से प्यार करते हो तो कल का क्या था कल तुमने मुझे क्यों किस किया था ये इससे जगड़कर वहां से चली जाती है जीव को बुरा लगता है इस रेस्टराण के ओर से वो C.E. का नमबर लेता है उसे हो कॉल करता है या वो फिर से मिलना जाता है C.E. उसे बोलती है कि वो उसे स्टेशन पर मिलेगी जब उसे मिलती है तो उसके पीछे उसे भगाती है उसका मजा लेना चाती है इसके बाद ये दोनों जीव के अपार्मेंट पर आ जाते हैं जीव उसके लिए बहुत सारा खाना कूक करता है तो सीव कहती है ये तो मा के ले रहते हो फिर भी इतनी क्लीन अपार्मेंट जीव कहता है कि मुझे लीनिंग पसन है जीव बोलता है अगर तुमारे अपार्मेंट ठीक नहीं होगी तो मैं तुमारे लिए साफ कर सकता हूँ ये दोनों डिनर करने के बाद जब बेड़ पर बैठे हुए होती है तो जीव इसके साथ इंटिमेंट होने वाला होता है पर ये पहले सीव का लेटर देखता है सीव फिर वहाँ से निकल जाती है दुसरे दिन जब जीव सीव के अपार्मेंट साफ करने के लिए आता है तो एक दुसरे से बहुत बाते करते है सीव की जो पुरानी फोटोग्राफ थी ये उसे मिलती है ये वो देखने वाला होता है तब सीव इससे चीन लेती है चीन कर वो उसे चुपा देती है और इसके बाद ये दोनों इंटिमेट हो जाते है सीव जीव से पूछती है क्या तुम अपनी गर्फेंड को भुला पाओगे ये जीव के लिए आसान नहीं होता सीव को अब बहुत ही पज़ता होता है वो अपने आप से कहती है यह ही उसे चाहिए था अलग फेस वो चाहती थी पर अब जीव उससे बैयर नहीं करता वो अभी भी उसकी पुराने फेस से ही बैयर करता है CE एक जीवो को लेटर लेती है इस लेटर पढ़कर जीवो को लगता है कि उसकी girlfriend यानि कि जो पहली वाले CE थी यह उसे मिलना जाती है वो अपनी पुराने वाली CE से मिलने से पहले अब जो currency है इसे break up कर लेता है यह अभी की CE इस पर बहुत ही चिट जाती है कही थी है क्या मैं सिर्फ time pass थी जीवो कहता है कि मैं एक सहारा डून रहा था CE कहती क्या मैं सिर्फ एक सहारा ही थी इसे ज़्यादा में कुछ नहीं थी इससे वो मारने लग जाती है बहुत ही तमाशा खड़ा करती है इसके बाद जीवो अपनी पुरानी CE से मिलने के लिए आता है जब वो कैफे में बैठता है तो CE का जो पुराने फेस था इसको उसने cut off करकर अपने फेस पर लगाए हुआता है जो सब कुछ था ही अब जीवो को पता जल जाता है उसे बहुत ही बुरा लगता है वो कहता है कि तुम पागल हो तुम ऐसा कैसे कर सकती हो CE कहती कि मैं तुमसे बहुत ही प्यार करती हो इसी वज़े से मैंने यह सब किया था जीवो अप रोने लग जाता है जीवो कहता है कि तुम पागल हो मैं तुन्हारे साथ नहीं रहसकता इस कैफे में बहुत ही लौड बात करे होते है तो एक customer को इन से परेशानी हो जाती है जियू को बहुत ही गुछा आया होता है तो एक customer और जियू ये तोनों एक दूसरे से बहुत fight करते है S.E.H.E. को अब बहुत ही बुरा लगता है वो अपना मास लेकर डॉक्टर के पास आती है इसे उसका मास दे देती है S.E.H.E. जब वहाँसे चली जाती है तो J.E.H.E. भी थोड़े टाइम में वहाँ आ जाता है जिवो डॉक्टर के पास CE का मास देखता है जिवो उसे बुछता है कि क्या तुम उसे जानते थे जिवो फिर उसे डिनर के लिए बाहर लेकर जाना चाता है ये डॉक्टर से बोलता है कि वो ऐसा कैसे कर सकती है उसे क्या करना है उसे पता नहीं होता यह डॉक्टर पर भी चीड गया होता है डॉक्टर इसे बहुत मारता है जिवु फिर डॉक्टर से कहता है कि प्लीज मुझे मदद करो थोड़े दिन बाद S.E. को डॉक्टर को कॉल आता है जिवु डिसाइड करता है कि उसे भी प्लैस्टिक सर्जरी करनी है यह सर्जरी करते वाग उसके जो फोटोज होती है यह डॉक्टर S.E. को दिखाता है यही बताने के लिए डॉक्टर ने उसे बुलवाया था S.E. देखकर रोने लग जाती है उसे बहुत पच्टा होता है S.E. जब घर जा रहे होती है तो मास्क में उसे एक आदमी दिखता है उसे लगता है कि यह जीवू ही है तो उसके पीची-पीची हो जाती है इसके पास कैमेरा भी होता है और जीवू को भी फोटो निकालना अच्छा लगता था तो इसे लगता है कि यह वह वही है ये उसके साथ लेक पर आ जाती है इसको लगता है कि सीही उसमें इंटरस्टेड है तो ये कहता है ये पाँच मेहने बाद मुझसे मिलने के लिए आओ तब मुझे तुम सही से देख सगोगी सीही सकल्प्षक पाप में जाती है और अब बहुत ही जीवो को मिस करती है अब हम देखते हैं कि पाँच मेहने गुजर चुके है और सीही जीवो को ढूंदी रहती है जो वो पाँच में जाती है तो उसे एक लड़का दिखता है उसे ही देख रहा होता है तो इसे लगता है कि वो जीवो ही है इसे वो बाती करती है और उसका हाथ हाथों में लेती है जब वो जीवों के साथ होती थी तब उसका हाथ उसके हाथों में लेती थी उसे कहती थी कि हम दोनों के हाथ एक दूसरे के लिए perfect fit है यही वो चेक कर रही होती है जब इस लड़के का हाथ वो अपने हाथों में लेती है तो ये फीट नहीं होता वो वहाँ से चली जाती है सीही जब अपने अपार्मेंट में होती है तो वहाँ एक आदमी आता है सीही उसे देखती है तो ये कहता है कि मैं wrong apartment में आ चुका हूँ थोड़ी दिर मात ये फिर से वापस आ जाता है ये उसे coffee के लिए पुछता है C.E. उसे अपने apartment में भूलवा लेती है C.E. के apartment में sculpture पाप में जो फोटो ली थी ये फोटो देखता है C.E. को कहता है कि मेरी girlfriend और मेने भी यही फोटो ली थी C.E. को लगता है कि ये जीवू ही है वो फिर से उसके हाथों में हाथ लेती है उससे बुछती है कि मेरा हाथ तुमें कैसा लग रहा है कि कहता है कि मुझे वो warm लग रहा है कि अंसर इसे expected नहीं होता यह हाथ भी fit नहीं हो रहा होता तो उसे घर से बाहर निकाल देती है नेक्स दे जब एक कैफे में जाती है तो एक लड़का उसे अप्रोच करता है इससे बात है करने लग जाती है जब वे हाथों में हाथ लेते है तो परफेक्ट fit होता है यह अफजरा खुश हो जाती है सिही जब इसके अपर्मेंट पर आती है इसे इसके बच्पन की फोटोस दिखती है उसे पता जल जाता है कि यह जिवू नहीं है यहाँ से ले जल्दी जल्दी में निकल पड़ती है नेंग्सदे हम देखते है कि Jets Lake के पास वो पाँच मेने पहले किसी आदमी को मिली थी इसे आदमी के बास हो आ जाती है इसे लगता है कि यही जिवू है ये एक photographer होता है सीही जब इसके apartment पर आती है तो सीही की बहुत सारे photos ने निकाली होती है ये सीही से obsessed होता है सीही को लगता है कि ये जीवू है ये उससे पूछती भी है पर ये हाक ये देता है जब ये दोनों intimate हो जाते है तो अपना सही का नाम उसे बताता है सीही अब उससे cheat कर वहाँ से निकल पढ़ती है सीही फिर से cafe में आ रहे होती है तब ही रस्ता क्रॉस करती है रस्ता क्रॉस करते बद एक गाड़ी के सामने हो आ जाती है ये गाड़ी चलाने वाला उससे बहुत गालिया देता है इसके बाद ये cafe में बेट थी है और इससे realize होता है कि इसी तरह से तो जीवू गालिया देता था उससे पता चल जाता है कि ये ही जीवू था ये इसे ढूनने के लिए इसके पीचे बीचे भागती है ये train station पर आ चुका होता है यहाँ भीड होती है तो उसे वो ढूननी बाती है ये फिर जोर-जोर से चिलाने लग जाती है जीवू का नाम लेने लग जाती है ये चिलाते चिलाते ही रोती है ये बलीज मेरे सामने आ जाओ जीव से देख लेता है और वहाँ से भागने लग जाता है सीही भी इसके पीचे भागती है जब ये दोनों train station से भाग आ जाते है जीवू रस्ते से भाग रहा होता है तो उसका accident हो जाता है ये गाड़ी के नीचे आकर मर जाता है जीव अपने आपको guilty समझता था वह सीही ने उसके लिए जो सब क्या है ये उसे बहुत ही गलत लगता था उसे punish करने के लिए वो कभी भी उससे मिलना नहीं चाहता था वो कभी भी उससे मिलने पाएगा हमें सीही फिर से डॉक्टर के पास आयो हुई है ये दिखता है वो डॉक्टर से डिमांड करती है कि वो उसे ऐसा बना दे कोई भी उसे recognize नहीं कर पाए ये plastic surgery करकर जब वो बाहर आती है तो उसके हाथ में वो जैसी बनने वाली है इसका photo होता है जैसा movie के first में होता है कि एक लड़की इससे टकरा जाती है एसा फिर से यहा होता है अब हम फिर से देखते है कि जो लड़की टकरा है थी ये पुरानी वाली सीही थी इसके बाद CD की भीड हमें दिखती है ये movie हमें एक mind band करने वाली ending दे जाती है अगर हम last scene को analyze करे तो हमें CD की भीडबार दिखाए जाती है बहुत सारे faces हम देखते है हमने last scene में देखा है कि plastic surgery करने के बाद जो सीही है और पहली वाली सीही ये एक दूसरे similar है ये कैसे हो सकता है इस movie के director यहां represent करते है कि एक cycle बन चुका है इस बड़ी सी city में हर कोई अपनी identity ढूनना चाता है नया वो कुछ बनना चाते है last scene में हम देखते है कि सीही को अगर face से एक मुका मिला पर जो जैसा हो रहा था वैसा ही वो सब कुछ करेगी हमने आप से वो बहुत insecure है हमेशा किसी ना किसी चीज से भागती रहती है मुवी के फस से उसे लगता था कि जीव उसे प्यार नहीं करता पर ऐसा कभी भी नहीं था जीव उसे बहुत ही प्यार करता था और जीव उसे कभी भुला नहीं पाया था सीही हमेशा अपने आपको खाती रहती थी और इसलिए उसने गलत कदम उठाये थे उसने प्लास्टिक सजरी करवा ली और उसे लगाता है कि सब कुछ अब ठीक हो जाएगा जीवी उसके पास आ चुका था फर भी उसे वाइड में सुसोती थी उसे लगता था कि जीवी पुरानी वाली सीही को भी प्यार करता है अपने आपको फिर से वो इंसिक्यूर फिल कराती है उसे सब कुछ मिल गया था फिर भी वो सही से नहीं रह पाई जब लास में जीवी मर जाता है तो फिर से एक नहीं आइडेंटिटी वो ले लेती है जो प्रॉलम था यह सीही के माइन में हमेशा से था उसकी थौट प्रोसेस बहुत ही गलत थी उसी तरह से हमें अपने आपको एक्सेप्ट करना चाहिए हम अपने आपको ही अगर सुपेरियर नहीं समझेंगे तो हमें लगेगा कि लोग भी हमें इन्फिरियर समझते है यह जो हमारा फेस से हमारी जो बॉड़ी है यह भावान का दिवावा गिफ्ट है इसे हमें एकसेप्ट करना चाहिए अगर हमने इसे चेंज भी कर दिया तो हम अमारी थौट प्रोसेस को चेंज नहीं कर सकते यह बहुत ही डार्क मुवी थी और हमें एक इम्पॉर्टन मैसेज दे कर जा दिया अगर आपको वीडियो अच्छा लगाओगा